तो आपडेट्स देनों तो पहला मैं चाहांगा जिड़े वी वीवर्स जोड़ चुके नहीं जोड़ रहे ने उस चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करने ताकि उन्हां तो कोई भी मेजर ऑस्ट्रेलिया अपडेट्स नहों सके तो आज ता जिड़ा कंटेंट है गया वह ऑस्ट्रेलिया जे पी यर तो रिलेटेड है गया जिड़ा की स्टेट ओपन ऑफशोर फॉर वन नाइन जीरो कैटेगरी और फोर नाइन वन नोमिनेशन प्रोग्राम नों लेकिया गया तो पहली काल ते वन नाइन जीरो की है गया फोर नाइन वन केटेगरी केड़ी है पहला पाँ थोड़ा जो देते आप निकल कर लेने थोड़ा जो देते चर्चा कर लेने क्योंकि कई लोगा नो शायद ओ चीज क्लियर ना होए सो जड़ा वन नाइन जीरो है गया वह एक्शली है गया नॉमिनेटेड स्किल्ट वोकर जड़ा है काटेगरी जिदे विच ओ उथे रह के काम कर सकता है ऐसा पर्मनेंट रेजिदेंशिप जड़ा फोर नाइन वन केटेगरी है गया वह थी हो जड़ी केटेगरी है वह है गया दा नियू स्किल्ट वर्ट रीजिनल वीजा इस अ प्रोफेशनल वीजा देट अग स्किल्ट वर्कर दूलिफ वर्क एंड श्टडी इंदी रीजन एरिया या हां जी जड़ा ऐ एह कर सकते हो पड़ाई कर सकते हो अपनी फैमिली दे नाल उथे रह सकते हो इस क्या टेगरी दे अंडर जड़ा है ओ नन्य वन नमिनेशन प्रोग्राम है सो एह category से उत्ते हुन जड़ा लिस्ट आउट होई है हुने by Department of Home Affairs जड़ा कि for 2022 and 2023 तकन उनने जड़े को लिस्ट आउट करन जा रहे ने occupation list and criteria कई states जी उनने कर देती है और कई states जी होन जारी और कई states जी हले होनी है सो ओ जड़ी states है उदे जपा थोड़ी जी आज जपा states सी गल करांगे let's say for the South Australia so for South Australia उननाने जड़ा है 190 category वास्ते 2700 places open किती है ने एदा ही हुनाने 491 category वास्ते 3180 यानि 380 places open किती है बट उदी जड़ी occupation list है and criteria है वो 25 अगस्नों वो release करन जा रहे ने for South Australia जड़ी आप गल कर दे पर है एदा ही next है गी है Queensland so Queensland पे जड़ी है गी है वो 3000 places है गी है 190 वास्ते and 1200 places है गी है 491 category वास्ते जड़ा के offshore occupation list जड़ी है उननाने जारी किती है इसी सारी category इसी जड़ा है criteria वगरह सारा उननाने लिस्ट औरड़ी publish कर देती है तुसी उनना दी ओवेस्ट और से लिया दी website ते जाके ना दी website ते जाके clearly check कर सकते हो कि तो अपनी eligibility criteria अगर तुसी उस दी विच्व occupation list किसी दे विच्वी eligible हो और तो अनुटो nomination मिलते ही पही है तुसी उठे apply कर सकते हो उदे इसकोई problem नहीं है then the third is the Victoria जड़ा की 291 category इदी जड़ी है offshore occupation जड़ी list है and the eligible criteria जड़ा उनना रख्या है to apply to get it apply that is 65 points and competent to the English यानी कि उदे विच्वी बच्चे दे कोल जड़ा लोग है उनना दे कोल 65 points होने चाहे थे and with their English competence अगर ओ तो आडे कोल सारी चीजा meet up कर दे भी है as per that eligibility criteria list of Victoria so to see you the ROI generate करा सकते और apply कर सकते as the basis of that the next is the new South Wales एक एवी बहुत Sydney वाली साइड भी बच्चा बहुत जाना चान्द है लोग की काफी जाना चान्दे ने तो उदे विच जड़ा है उन्होंने 7160 यानि 7160 प्लेसे open किती है 190 category वास्ते and 2790 places for 491 बट हली इना ने उदी लिस्ट आउट नहीं किती है occupation and criteria list हली इदी लिस्ट आउट होनी है और वो हो सकता है 3 अगस्त तकन या 1 सितंबर तकन वो इस चीज़नों भी release कर रहा सब्सक्राइब ने अपने number of places open किती है अंडर 190 and 491 वो सारे चीज़ां दे उच्छे तुसी easily उना दी सब्सक्राइब ने काफी सारे नामनेशन प्रोग्राम्स और प्लेसेज ओपन कार रहे ने ताकि क्योंकि यह ओई चीज देखो इत्थे भी ओचीज दर शांदी होन जड़ी लास्ट ताइम पिछे हली जड़ी मीटिंग हो इसी अपना मिनिस्टर से बेच इंडिया और ऑस् करन जा रहे ने जिते तुसी भी इस चीज दा काफी बैनिफेट्स चक सकते हो सो अज देवासे इनाई टर्नल फिर हाजर होंगे अस्ट्रेलिया दे अपडेट्स नूँ लाएके अगर तो अड़नू भी कोई ऑस्ट्रेलिया कंट्री नूँ लाएके कोई भी थाड़ी क्व तर्नल फिर हाजर होंगे और शेलिया दे अपडेट्स नूँ लाएके तिल दा टाइम थेंक्यू सो मच